Hello my dear students, welcome to Lucky Education. और आज हम देखेंगे Blood एंड Circulatory System का पार्ट सिक्स। आई होप आपने वो पांच पार्ट और बेसिक वाले लेक्चर देख लिए, वो देख लिए तो ही इस पार्ट को देखें ताकि अच्छी तरह समझ में आए, ठीक है। पिछली वाली चीज़ें आपको आना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तो मैं उम्मीद करता हूँ आपने पिछली वाली सारी चीज़ें, आपने वीडियो सारे के सारे देख लिए होंगे, ठीक है। तो देखेंगे Blood सर्कुलेशन क्या होता है और ह्यूमन हार्ट जो कि हमारा Circulatory System का मेन ऑर्गन है। अगर कोई पूछे कि which is the main organ of Circulatory System, तो आपको बताना है ह्यूमन हार्ट, क्योंकि हार्ट ही क्या करता है, Blood की पंपिंग करता है। और Blood कहाँ पर पंप होता है, ये आर्टरी और वीन्स, आर्टरी और वीन्स जो होती हैं इनमें Blood वेसल्स में पंप होता है, ठीक है। और ह्यूमन हार्ट हमारा जो है लगातार काम करता रहता है। अगर ये ह्यूमन हार्ट काम करना बंद कर दे तो समझ लो खेल खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो अपनी लाइफ कब तक चलती है, अपनी जीवन कब तक चलता है, जब तक ह्यूमन हार्ट काम कर रहा है तब तक चलता है। जैसे ही हार्ट फेल हुआ उसी समय क्या हो जाता है, सिस्टम खत्म होता है। आपने सुना होगा ना, कार्डियक अरेस्ट आ जाता है, कई बार हार्ट अटैक आ जाता है। तो कई बार क्या होता है, हार्ट अटैक आने पर हार्ट अपना काम करना भी बंद कर दे। तो अगर परमानेंट काम करना बंद कर दे तो समझ लो दिक्कत हो सकती है बहुत ही बड़ी, ठीक है। तो अब हम देखेंगे Blood सर्कुलेशन, Blood का सर्कुलेशन। आपको पता ही है Blood कहाँ से कहाँ सर्कुलेट करता है। अच्छा, पहले एक चीज़ बताता हूँ मैं आपको। यहाँ पर इस वाले डायग्राम को देखो, ये है ह्यूमन हार्ट का डायग्राम, ठीक है। तो यहाँ पर आपको चार चीज़ें दिखाई देंगी। ह्यूमन हार्ट को हम चार चैम्बर्स में हम डिवाइड कर सकते हैं। पहली बात तो कौन कौन से चार चैम्बर हैं, ऊपर वाले चैम्बर्स को हम एट्रियम बोलते हैं और नीचे वाले चैम्बर्स को वेंट्रिकल बोलते हैं, ठीक है। ये दोनों के दोनों लेफ्ट साइड के हो गए और ये दोनों के दोनों राइट साइड के हो गए, ठीक है। तो ये लेफ्ट और ये राइट। एक चीज़ आप यहाँ पे ध्यान रखना, लेफ्ट साइड में हमेशा प्योर Blood फ्लो करता है, राइट साइड में हमेशा इम्प्योर Blood फ्लो करता है। Blood जो आता है हार्ट में वो हमेशा ऊपर से आएगा और Blood जो जाएगा, जाएगा वो कहाँ से जाएगा, नीचे से जाएगा, नीचे से जाएगा ऊपर से आएगा। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। मतलब इनकमिंग कहाँ से होगी, ऊपर से, आउटगोइंग कहाँ से होगी, नीचे से होगी, इतना ध्यान रखना है। लेफ्ट साइड में प्योर, राइट साइड में इम्प्योर। ऊपर के जो दोनों चैम्बर हैं, अपर चैम्बर्स को हम क्या बोलते हैं, एट्रियम बोलते हैं, नीचे के चैम्बर्स को हम बोलते हैं वेंट्रिकल, ठीक है, वेरी गुड। लेफ्ट साइड में लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में एक वॉल्व होता है, उस वॉल्व को बोलते हैं मिट्रल वॉल्व। कौन सा बोलते हैं, मिट्रल वॉल्व या बाइकस्पिड वॉल्व। राइट साइड में राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में एक वॉल्व होता है जिसको बोलते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व, ठीक है। अच्छा, ह्यूमन हार्ट में जो इम्प्योर Blood है वो वीना कावा के थ्रू, वीना कावा के थ्रू राइट एट्रियम में आता है इम्प्योर Blood। इम्प्योर Blood किसको कहते हैं, जिसमें सी ओ टू हो, ठीक है। तो बॉडी से इम्प्योर Blood कहाँ पर आएगा, इसमें आएगा वीना कावा में। तो ये, अ, वीना कावा में आ गया। तो बॉडी से ये वीना कावा है, ऊपर वाली वीना कावा को सुपर, अ, वीना कावा, नीचे वाली जो है इसको बोलते हैं इन्फीरियर वीना कावा, ठीक है। वीना कावा से Blood जो है इम्प्योर Blood कहाँ पे आता है, राइट एट्रियम में। फिर यहाँ पर ट्राइकस्पिड वॉल्व पे ये ओपन होता है, फिर चला जाता है राइट वेंट्रिकल में। अच्छा, अब जो Blood है इम्प्योर Blood, ये कहाँ जाएगा, तो आप देखो यहाँ से ऐसे बाहर की तरफ जा रहा है और ऐसे ही यहाँ से ये यहाँ पे जा रहा है। ध्यान दो, बॉडी से आया यहाँ पे, ये बॉडी से आ गया राइट एट्रियम में, राइट एट्रियम से मिट्रल, ये सॉरी ट्राइकस्पिड वॉल्व ओपन हुआ, राइट वेंट्रिकल में चला गया और राइट वेंट्रिकल से ये जा रहा है देखो पल्मोनरी आर्टरी और पल्मोनरी वीन। ध्यान दो, आर्टरी जनरली क्या होती है, Blood ले जाती है, प्योर Blood. मगर यहाँ पर एक चीज़ आपको नोट करनी है, ये जो अगर पल्मोनरी वर्ड लग जाए ना तो समझ लो आर्टरी का काम उल्टा हो गया। अब पल्मोनरी आर्टरी कैसा Blood ले जा रही है, सी ओ टू वाला Blood ले जा रही है। कहाँ पर ले जाती है? पल्मोनरी आर्टरी Blood ले जाएगी लंग्स की तरफ। कहाँ ले जाएगी? लंग्स। अब आपको पता है लंग्स में ये सी ओ टू वाला Blood जाता है और लंग्स में उसका क्या हो जाता है, प्योरिफिकेशन हो जाएगा। मतलब वहाँ पर क्या मिल जाएगा, ओ टू वाला Blood मिल जाएगा। मतलब लंग्स में सी ओ टू लंग्स से तो बाहर चली जाती है अपने एनवायरनमेंट में, और एनवायरनमेंट की ऑक्सीजन लंग्स में आकर Blood में मिल जाती है। अब Blood में कैसा, सॉरी लंग्स में कैसा Blood हो गया, प्योर Blood हो गया। प्योर Blood होने के बाद वो फिर वापस आएगा लंग्स से। लंग्स में गया किसके थ्रू, ये मान लो लंग्स हैं, ये मान लो लंग्स हैं, लंग्स में पल्मोनरी आर्टरी से गया और लंग्स से फिर वापस यहाँ पे आ जाएगा हार्ट में। अब ये दो है पल्मोनरी वीन, पल्मोनरी वीन। अब देखो पल्मोनरी लगाती वीन का काम उल्टा हो गया। वीन में जनरली कैसा Blood फ्लो करता है, डीऑक्सीजनेटेड या इम्प्योर Blood फ्लो करता है, मगर पल्मोनरी लग रहा है मतलब काम उल्टा हो गया, तो कैसा Blood आएगा, प्योर। तो ध्यान देना पल्मोनरी वीन में जो Blood आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है, लंग्स से, और लंग्स से कहाँ पर जा रहा है, ह्यूमन हार्ट में। कहाँ से आ रहा है पल्मोनरी वीन में, ये दोनों की दोनों पल्मोनरी वीन है। अच्छा, प्योर Blood आएगा कहाँ पे, हमेशा एट्रियम में, तो लेफ्ट एट्रियम में प्योर Blood आता है कहाँ से, लंग्स से। फिर बीच में मिट्रल वॉल्व है, मिट्रल वॉल्व ओपन होगा तो लेफ्ट वेंट्रिकल में Blood चला जाएगा, और फिर लेफ्ट वेंट्रिकल से Blood जाता है आपके बॉडी में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये Blood आ गया और ये ओर्टा के थ्रू, ओर्टा लार्जेस्ट आर्टरी है, इसके थ्रू ये कहाँ पर चला जाता है, हमारी पूरी की पूरी बॉडी में चला जाता है। समझ में आया होगा आपको, दोबारा मैं बता रहा हूँ, एक बार फिर सुन लो कान खोल कर। बॉडी से, यहाँ पे ध्यान देना, बॉडी से इम्प्योर Blood और वीना कावा के थ्रू, ऊपर वाली वीना कावा सुपर वीना कावा, नीचे वाली वो inferior, inferior vena cava, vena cava के थ्रू राइट एट्रियम में बॉडी से इम्प्योर Blood आता है। राइट एट्रियम से फिर राइट वेंट्रिकल में जाता है। राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में वॉल्व लगा हुआ है, इसको हम बोलते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व, ठीक है। अच्छा, और फिर इसके बाद राइट वेंट्रिकल के बाद ये Blood कहाँ पे जाएगा, pulmonary artery, pulmonary artery, pulmonary artery से ये लंग्स में जाता है, लंग्स में जाता है, लंग्स में इसमें से सी ओ टू निकाल दी जाती है और इसमें क्या मिल जाती है, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन मिलने के बाद Blood प्योर हो जाता है, ऑक्सीजन मिलने के बाद Blood प्योर हो जाएगा। फिर ये आता है पल्मोनरी वीन के थ्रू, पल्मोनरी वीन के थ्रू ये Blood कहाँ पर आएगा, लेफ्ट एट्रियम में। लेफ्ट, लेफ्ट एट्रियम से फिर लेफ्ट वेंट्रिकल में, लेफ्ट एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में एक वॉल्व है जिसको हम बोलते हैं मिट्रल वॉल्व। फिर लेफ्ट लेफ्ट यहाँ पे आ गया लेफ्ट वेंट्रिकल में, लेफ्ट वेंट्रिकल से फिर ये चला जाता है कहाँ पर, बॉडी में, किसके थ्रू, ओर्टा के थ्रू, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कैसे Blood का सर्कुलेशन हो रहा है। अब I am sure आपको सारी चीज़ें बिल्कुल समझ में आ जाएंगी, ठीक है। अच्छा, एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में एक दीवार सी होती है हल्की सी, उस दीवार को हम बोलते हैं सेप्टम। क्या बोलते हैं, सेप्टम बोलते हैं।
अब देखो, अब हम देखेंगे Circulatory System क्या है, ठीक है। तो कोई भी सिस्टम क्या होता है, वेरियस ऑर्गन्स का एक समूह होता है। कोई भी सिस्टम की बात करें, चाहे Circulatory System की बात करें या Respiratory System की बात करें, रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें, कोई सा भी सिस्टम हो, सिस्टम क्या होता है, ग्रुप ऑफ ऑर्गन्स। क्या होते हैं, ग्रुप ऑफ ऑर्गन्स होते हैं। तो Circulatory System भी कॉम्बिनेशन ऑफ वेरियस ऑर्गन्स हैं जो क्या करते हैं। अब Circulatory System किसके लिए रेस्पॉन्सिबल है, देखो गैसेस के ट्रांसपोर्ट के लिए, गैसेस मतलब ऑक्सीजन और सी ओ टू के ट्रांसपोर्टेशन के लिए, फूड न्यूट्रिएंट्स, खाने में जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनके ट्रांसपोर्टेशन के लिए, हार्मोन्स के ट्रांसपोर्टेशन के लिए, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स को ट्रांसपोर्ट करने के लिए क्या काम आता है, Circulatory System. बहुत ही वाइटल सिस्टम है ये हमारी बॉडी के लिए, ठीक है। Human beings have closed circulatory system. हमें कैसा Circulatory System पाया जाता है, क्लोज Circulatory System पाया जाता है, ठीक है। अब पूछ ले कोई कि Circulatory System के कितने पार्ट्स हैं, तो आपको बताना है Circulatory System में मेनली तीन पार्ट्स होते हैं, तीन चीज़ों से मिलकर बना होता है। पहला Blood, दूसरा Blood वेसल्स और तीसरा है ह्यूमन हार्ट। तो हार्ट, Blood वेसल्स और Blood, इन तीन चीज़ों से मिलकर बना होता है। लिम्फेटिक सिस्टम और होता है, उसके बारे में भी थोड़ा सा दो पॉइंट दे रखे हैं, ध्यान रखना। ये जो ग्रीन ग्रीन सा सिस्टम दिखा रखा है ये लिम्फेटिक सिस्टम है। तो लिम्फेटिक सिस्टम में फ्लो क्या करता है, लिम्फ फ्लो करता है। और लिम्फ क्या है, एक फ्लूइड है, ये भी एक लिक्विड है, ठीक है, फ्लूइड है। और ये फ्लूइड को, लिम्फ को फ्लो करने के लिए जो सिस्टम चाहिए, लिम्फ को मतलब, अ, सर्कुलेट करने के लिए जो सिस्टम चाहिए वो है लिम्फेटिक सिस्टम। और ये एक प्रकार से ओपन सिस्टम है। कैसा सिस्टम है, ओपन सिस्टम है, ठीक है। तो lymph is part of circulatory system, ये भी Circulatory System का ही पार्ट है। लिम्फ एक स्पेशल सिस्टम के थ्रू फ्लो करता है, उसको हम लिम्फेटिक सिस्टम बोलते हैं, ठीक है। और lymphatic system is open system. कैसा सिस्टम है, ओपन सिस्टम है। अगर कोई पूछ ले लिम्फेटिक सिस्टम में क्या होता है, तो आपको बताना है लिम्फ होता है, जैसे Blood होता है ऐसे यहाँ पे लिम्फ होता है। और यहाँ पे लिम्फ वेसल्स होती हैं, जैसे आर्टरी वेन्स और कैपिलरी होती हैं, ऐसे यहाँ पर जो वेसल्स होती हैं उनको लिम्फ वेसल्स बोलते हैं। और लिम्फ नोड्स होते हैं, जगह जगह पे क्या होते हैं, लिम्फ नोड्स पाए जाते हैं, ठीक है। और bone marrow, spleen, thymus, tonsils, ये इसका ही पार्ट है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख लो, ये ह्यूमन हार्ट, आर्टरी और ये आ गया बॉडी में कैपिलरीज, फिर इम्प्योर Blood वापस हार्ट में चला गया। तो हार्ट से वापस हार्ट में जा रहा है, ये है, आ, क्लोज सिस्टम। और ये देख रहे हो ओपन सिस्टम है, ये पूरा की पूरा क्या है, लिम्फेटिक सिस्टम, जिसमें लिम्फ नोड, लिम्फ वेसल्स और लिम्फ फ्लो करता है, ठीक है। ह्यूमन हार्ट के बारे में आप डिटेल्स में हम स्टडी करेंगे, सारी चीज़ों को डिटेल्स में समझेंगे। बाकी चीज़ें मैंने अभी आपको इंट्रोडक्शन दे ही दिया है, ठीक है। ये वाला डायग्राम आपको ध्यान रखना है, बना भी लेना है, आ, बन जाए तो <laughs> और कोशिश करना बन ही जाएगा, ओके। तो ये वही डायग्राम है, वो कई सारी तरीके से इसको दिखा सकते हैं। सेप्टम मैंने बताया था, सेप्टम एक दीवार सी होती है, ठीक है। किस किस के बीच में, आ, left and right, uh, left side और राइट साइड के बीच में एक दीवार सी है, ठीक है। और ऊपर ये राइट एट्रियम है, ये राइट वेंट्रिकल है, नीचे ट्राइकस्पिड वॉल्व है, ये लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट वेंट्रिकल और ये है मिट्रल वॉल्व, ठीक है। और ये पल्मोनरी आर्टरी है, पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी आर्टरी है, ये सुपर वीना कावा, नीचे इन्फीरियर वीना कावा, ठीक है। बस इनके बारे में ध्यान रखना। ये वाला जो है ये भी एक सेम डायग्राम है, वही सेम टू सेम, और इनको आपको याद रखना है। Okay, so let's move forward. अब हार्ट के बारे में स्टार्ट करते हैं। तो पहली बात तो हार्ट एक मस्कुलर ऑर्गन है। कैसा ऑर्गन है? मस्कुलर ऑर्गन है, मसल से बना हुआ है। और it heart is close shaped, close fist shaped hollow organ. ये खोखला ऑर्गन है, इसके अंदर आपको पता है Blood फ्लो करता है, Blood बाहर भी जाता है, Blood भरता भी है और आता भी है इसमें। मतलब हार्ट लगातार आपको पता है कॉन्ट्रैक्ट करता है और रिलैक्स करता है, एक बार सिकुड़ता है और एक बार फिर आराम करता है। जब ये सिकुड़ता है तो Blood इससे बाहर बॉडी में पंप होता है, और जब ये रिलैक्स करता है तो Blood इसमें अंदर आता है। तो कैसा ऑर्गन है? मस्कुलर ऑर्गन है। और इसकी शेप अगर देखें तो एक बंद मुट्ठी की तरह, अगर मुट्ठी को बंद करके देखोगे तो जितनी आपकी मुट्ठी बंद हो रही है उतना इसका मतलब लगभग लगभग आकार होता है, शेप होता है, बंद मुट्ठी की तरह होता है, ठीक है। और यहाँ पर एक चीज़ है पेरिकार्डियम, पेरिकार्डियम, ठीक है। पेरिकार्डियम क्या चीज़ है इसको समझ लो, एक नंबर में क्वेश्चन आ सकता है। हमारा जो हार्ट है, ह्यूमन हार्ट है, एक डबल मेम्ब्रेन, डबल परत होती है, उससे प्रोटेक्टेड रहता है। तो heart is surrounded by a double membrane called pericardium. Pericardium से मतलब ये सराउंडेड होता है, तो इसकी प्रोटेक्शन के लिए होती है। एक समझ लो एक परत सी डबल मेम्ब्रेन परत होती है, उसी को हम क्या बोलते हैं, पेरिकार्डियम बोलते हैं। और पेरिकार्डियम के बीच में एक पेरिकार्डियल फ्लूइड भरा रहता है। क्या भरा रहता है? पेरिकार्डियल फ्लूइड। और ये क्या करता है, हार्ट को एक्सटर्नल शॉक्स, बाहर से जैसे हम कई बार खेलते हैं कूदते हैं तो डायरेक्ट हार्ट को झटका ना लगे, शॉक ना लगे, तो उस चीज़ से बचाने के लिए पेरिकार्डियम के बीच में क्या भर दिया जाता है, भर दिया नहीं जाता है, वो नेचुरली पाया जाता है, पेरिकार्डियल फ्लूइड पाया जाता है जो हार्ट को एक्सटर्नल शॉक से बचाता है। ऐसे समझ लो ये है ह्यूमन हार्ट, ये पहली लेयर और ये दूसरी लेयर, और इसके बीच में भरा हुआ जो फ्लूइड है वो है पेरिकार्डियल फ्लूइड। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये आउटर वॉल है, ये इनर वॉल है और बीच में पेरिकार्डियल फ्लूइड फ्लो कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये हार्ट सराउंडेड है किससे, डबल मेम्ब्रेन से सराउंडेड है। चार चेम्बर्स होते हैं, मैंने बताए थे, ऐसे करके चार चेम्बर होते हैं। ये वाला लेफ्ट एट्रियम, ये राइट एट्रियम, ये लेफ्ट वेंट्रिकल और ये राइट वेंट्रिकल, ठीक है। तो two upper chambers are called atrium, ऊपर के दो चेम्बर्स को एट्रियम बोलते हैं। Two lower chambers are called ventricle, नीचे के दो लोअर चेम्बर्स उनको वेंट्रिकल बोला जाता है। Ventricle is larger than atrium chamber, ध्यान रखना वेंट्रिकल हमेशा बड़ा होता है किससे, एट्रियम से। The left and right portion of heart are separated by a muscular membrane called septum. Left side और राइट साइड, ये सपोज लेफ्ट साइड है और ये सपोज राइट साइड है, तो बीच में एक मस्कुलर मेम्ब्रेन होती है, उसी को क्या बोलते हैं, सेप्टम बोलते हैं। सेप्टम क्या करती है, दीवार की तरह काम करती है, ठीक है। I hope it is clear. Okay, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये भैया left side, so right side वाला भाग है और ये लेफ्ट है, बीच में यहाँ पर एक वॉल है, इसको हम बोलते हैं सेप्टम। क्या बोलते हैं, सेप्टम। ओके, अब हार्ट में दो वॉल्व होते हैं, मैंने अभी बताया था, एक होता है बाइकस्पिड वॉल्व और एक होता है ट्राइकस्पिड वॉल्व। बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड, ट्राइकस्पिड इधर राइट साइड में हो गया, बाइकस्पिड लेफ्ट साइड में हो गया। ओके, पहले हम बात करेंगे बाइकस्पिड वॉल्व या मिट्रल वॉल्व की तरह, जो आपका लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में जो वॉल्व होता है, ध्यान देना लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में जो वॉल्व है उसी को हम क्या बोल रहे हैं, बाइकस्पिड या मिट्रल वॉल्व। ध्यान रखना। तो पहले तो इसकी पोजीशन आपको याद रखनी है। There is a bicuspid valve between atrium and ventricle on the left side of the heart. Heart के लेफ्ट साइड में एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में वॉल्व होता है जिसको हम बोलते हैं बाइकस्पिड या मिट्रल वॉल्व बोलते हैं। This valve is also known as left atrioventricular valve. Atrioventricular, atrium और वेंट्रिकुलर के बीच में वॉल्व है, उसी को हम बोल रहे हैं लेफ्ट एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व। काम क्या है, जैसे ये ओपन होगा तो ऊपर से Blood कहाँ पर प्रवेश करेगा, आर्टरी एट्रियम से वेंट्रिकल में प्रवेश कर जाएगा क्या, Blood, ठीक है। एट्रियम को हम कई बार ऑरिकल भी बोल देते हैं, ध्यान रखना, ऑरिकल, कंफ्यूज मत होना। ट्राइकस्पिड वॉल्व की बात करें तो ये राइट साइड में होता है, राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में जो वॉल्व होता है उस वॉल्व को हम क्या बोलते हैं, ट्राइकस्पिड वॉल्व बोलते हैं, ठीक है। तो there is a tricuspid valve between atrium and ventricle on the right side. इसको हम राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व के नाम से भी जानते हैं। इसका भी काम यही है, एट्रियम से इम्प्योर Blood को कहाँ पर एंटर करने देता है ये, वेंट्रिकल में, राइट साइड में, ठीक है। ओके, अब इनकी बात करेंगे इनका फंक्शन क्या है। फंक्शन सिंपल सी बात है, these valve prevent the back flow of blood. मतलब अगर लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में Blood जा रहा है, ठीक है, तो ये एक बार जब ओपन हो जाएंगे तो Blood लेफ्ट एट्रियम से वेंट्रिकल में चला जाएगा, मगर वापस नहीं जा सकता, तो बैक फ्लो को रोकते हैं। तो ध्यान देना, यहाँ पे जो Blood फ्लो करता है एट्रियम से वेंट्रिकल में ही जा सकता है, वेंट्रिकल, वेंट्रिकल से एट्रियम में नहीं जा सकता है, क्योंकि आपको पता है जैसे ही लेफ्ट वेंट्रिकल में Blood चला गया तो उसके बाद इसको बॉडी में पंप कर दिया जाता है, तो ये वापस नहीं जाता। बैक फ्लो को रोकने के लिए ये वॉल्व लगाए जाते हैं। कौन से वॉल्व लगाए जाते हैं, लेफ्ट एट्रियम सॉरी ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड। जब ये वॉल्व ओपन और क्लोज होते हैं तो इनसे एक आवाज़ जनरेट होती है, लब डब वाली साउंड। तो आप देखोगे हमारे Blood में कहीं पर भी कोई भी नस हो, वहाँ पे हाथ रख के देखना या हार्ट पर हाथ, हाथ रख के देखना, डब लब डब लब डब लब डब ऐसे साउंड आती रहती है, ठीक है। तो ये साउंड किसकी होती है, ये वॉल्व की होती है। वॉल्व बराबर ओपन क्लोज होते हैं, ओपन क्लोज होते हैं, तो इसकी वजह से साउंड आती है, ठीक है। अब हम फंक्शनिंग की बात करें कि कैसे फंक्शनिंग होती है। फंक्शनिंग का मतलब कुछ नहीं बताना, सिर्फ आपको बताना है कि कैसे काम कर रहा है, कहाँ से कहाँ Blood जा रहा है। तो पहली बात तो ध्यान रखना, ऑरिकल्स एंड वेंट्रिकल्स, मैंने अभी बताया था ऑरिकल मतलब एट्रियम, दोनों अगर कहीं वर्ड अगर ऐसे यूज करें हम तो बिल्कुल कंफ्यूज मत होना, और एट्रियम भी सेम है, ऑरिकल भी सेम है। तो पहली बात तो auricles and ventricles keep on rhythmically contracting and relaxing. तो ये ऑरिकल्स और वेंट्रिकल्स हैं लगातार कॉन्ट्रैक्ट होते रहते हैं और रिलैक्स होते रहते हैं, और एक रिदम में ये कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन चलता रहता है। हम इस पर कंट्रोल नहीं है, ये ऑटोमेटिकली हमारा ब्रेन कंट्रोल करता रहता है।
Through this action heart pump blood into different parts of the body. जब हमारा हार्ट लगातार कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, लगातार रिलैक्स हो रहा है, कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स, तो इस वजह से क्या होता है, हार्ट से Blood कहाँ पर पंप होता है, बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में। हमारे जितने भी पार्ट्स हैं बॉडी के, पैर से ऊपर से लेकर सर तक, हाथ पाँव, जितने भी चीज़ें, हर जगह पर ये Blood पंप कर दिया जाता है। ठीक है, ये चीज़ मैं आपको पहले वाले चैप्टर में करा चुका हूँ। जब हमारा हार्ट कॉन्ट्रैक्ट होता है तो उसको हम बोलते हैं systole, contraction of heart muscles is called systole, और जब हार्ट की मसल्स रिलैक्स करती हैं तो उसको बोलते हैं डायस्टोल। और Blood में दो प्रकार का प्रेशर भी होता है, सिस्टोलिक Blood प्रेशर और diastolic blood pressure. Systolic blood pressure क्या होता है, जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है तब Blood प्रेशर जो होगा उसको सिस्टोलिक Blood प्रेशर बोलते हैं। डायस्टोलिक Blood प्रेशर क्या होता है, जब हार्ट रिलैक्स करता है तो प्रेशर जो होगा उसको हम डायस्टोलिक Blood, Blood प्रेशर बोलते हैं, जो कि कितना होता है one twenty oblique eighty M M H G, ये प्रेशर रहता है नॉर्मल व्यक्ति का। वन ट्वेंटी सिस्टोलिक है, एट्टी डायस्टोलिक है। तो ये चार चैम्बर्स मैंने अभी बताए थे, चारों के बारे में बताया था कि लेफ्ट वेंट्रिकल में, सॉरी लेफ्ट एट्रियम की बात करें तो इसमें ऑक्सीजनेटेड Blood आता है कहाँ से, लंग्स से। लेफ्ट वेंट्रिकल में ऑक्सीजनेटेड Blood कहाँ पे जाता है, बॉडी के अलग अलग पार्ट्स तक। राइट एट्रियम में जो डीऑक्सीजनेटेड Blood है वो कहाँ से आता है, बॉडी के डिफरेंट पार्ट से। और राइट वेंट्रिकल से Blood कहाँ पे जाता है, लंग्स में जाता है। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। तो ये डायग्राम मैं बता ही चुका हूँ। अच्छा, flow of blood through heart, heart के थ्रू Blood का फ्लो होना, तो वही चीज़ बतानी है। Vena cava bring deoxygenated blood from different organs to right auricle, मैंने अभी बताया। ये वीना कावा जो हैं, वीना कावा जो हैं बॉडी के डिफरेंट पार्ट से डीऑक्सीजनेटेड Blood को कहाँ पर ला रही हैं, राइट एट्रियम में। फिर ये कहाँ पर जाएगा, राइट वेंट्रिकल में। किसके थ्रू, ट्राइकस्पिड वॉल्व ओपन होगा, और जैसे ही ओपन हो जाएगा तो Blood किस में आ जाएगा, राइट वेंट्रिकल, और ये वापस नहीं जाएगा। और राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू ये कहाँ पर भेज दिया जाता है, लंग्स में। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। The contraction of right auricle, जैसे ही राइट ऑरिकल कॉन्ट्रैक्ट होगा, forces tricuspid valve to open and blood flow to right ventricle. ध्यान देना, जैसे ही राइट ऑरिकल या राइट एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट होगा तो कॉन्ट्रैक्ट होने की वजह से ये ट्राइकस्पिड वॉल्व ओपन हो जाएगा और Blood राइट एट्रियम से कहाँ पर चला जाएगा, राइट वेंट्रिकल में चला जाएगा। ठीक है, contraction of right ventricle forces blood into lungs through pulmonary artery. और जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट करेगी राइट वेंट्रिकल, जैसे ही राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो Blood कहाँ पे जाएगा, पल्मोनरी आर्टरीज के थ्रू लंग्स की तरफ चला जाएगा। और लंग्स में क्यों जा रहा है, क्योंकि लंग्स में इसमें से सी ओ टू ले ली जाती है और ओ टू मिला दी जाती है। ठीक है, अब वही वाली बात हम आगे पढ़ेंगे। The oxygenated blood enters into left auricle and through pulmonary vein. अभी मैंने बताया, अब लंग्स से जो प्योर Blood आ रहा है ऑक्सीजनेटेड, वो पल्मोनरी वीन के थ्रू लेफ्ट एट्रियम में आएगा। जैसे ही लेफ्ट एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो मिट्रल वॉल्व खुलेगा, खुलने के बाद Blood कहाँ पे आएगा, लेफ्ट, अ, वे-, अ, वेंट्रिकल में आ जाएगा और फिर इसके बाद ऑर्टा के थ्रू पूरी बॉडी में भेज दिया जाता है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। Contraction of left auricle forces bicuspid valve to open and blood goes to left ventricle. और जैसे ही लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो Blood ओर्टा के थ्रू पूरी की पूरी बॉडी में चला जाता है।
यहाँ पर एक फ्लो डायग्राम मैंने बना दिया, वीना कावा सुपीरियर हो या इंफीरियर, बॉडी से वीना कावा में Blood आएगा, वीना कावा से राइट ऑरिकल में जाएगा, राइट ऑरिकल जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ट्राइकस्पिड वॉल्व ओपन होगा, ट्राइकस्पिड वॉल्व ओपन होगा तो Blood राइट ऑरिकल से राइट वेंट्रिकल में चला जाएगा। जैसे ही राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो Blood पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू कहाँ पर पहुँच जाएगा, लंग्स में। तो पल्मोनरी वर्ड आ जाए समझ लो किससे संबंधित है, लंग्स। लंग्स में आपको पता है Blood में क्या होता है, लंग्स में Blood में से ओ टू मिला दी जाती है और सी ओ टू बाहर निकाल दी जाती है। तो ओ टू वाला Blood कहलाता है oxygenated blood. Oxygenated blood pulmonary vein के थ्रू लेफ्ट ऑरिकल में जाएगा। जैसे ही लेफ्ट ऑरिकल का कॉन्ट्रैक्ट होगा तो बाइकस्पिड वॉल्व ओपन होगा, बाइकस्पिड वॉल्व ओपन होगा तो Blood लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होगा तो ऑर्टा के थ्रू Blood, Blood कहाँ पे जाता है, रेस्ट ऑफ द बॉडी, फिर बॉडी से वीना कावा। ठीक है, हो गया पूरा वीना कावा टू वीना कावा। तो ये बहुत शानदार मतलब एक फ्लो चार्ट है, इसको आप याद रख सकते हो। अब हम बात करते हैं डबल सर्कुलेशन की। डबल सर्कुलेशन का मतलब क्या है? देखो डबल सर्कुलेशन का सिंपल सा मतलब है, एक बार Blood बॉडी हार्ट से बॉडी में जाता है और बॉडी से हार्ट में, एक चक्कर तो हो गया। Blood कहाँ से कहाँ जा रहा है, एक बार Blood हार्ट से बॉडी और बॉडी से हार्ट, ये होता है सिस्टमेटिक सर्कुलेशन। एक बार Blood हार्ट से लंग्स और लंग्स से हार्ट, तो दूसरा सर्कुलेशन ये हो गया, इसको हम बोलते हैं पल्मोनरी सर्कुलेशन। ठीक है, तो हार्ट Blood में जो सर्कुलेशन है वो दो प्रकार का सर्कुलेशन होता है, या हम कह सकते हैं कि सॉरी जो हार्ट में जो सर्कुलेशन है वो दो टाइप्स का होता है, जिसको हम कह सकते हैं सर्कुलेशन, और या हम कह सकते हैं कि हार्ट में Blood दो बार आ रहा है। एक बार, अब देखो कैसे आ रहा है, हार्ट से एक बार बॉडी में जाता है और बॉडी से हार्ट में आ गया, तो एक बार तो ये चक्कर लग गया, फिर हार्ट से एक बार लंग्स में जाता है और लंग्स से फिर दोबारा हार्ट में आ जाता है, तो हार्ट में दो बार मतलब Blood घूमता है। In heart blood flow through heart twice, मतलब दो बार हार्ट में Blood फ्लो करता है। Firstly impure blood from the body and then pure blood from the lungs enter in the heart. पहले क्या होता है, इम्प्योर Blood बॉडी में आता है और प्योर Blood लंग्स में आता है। This pure blood is sent back to the body through aorta, और ये प्योर Blood जो होता है बॉडी में, बॉडी में भेज दिया जाता है किसके थ्रू, ऑर्टा के थ्रू। और ये जो सर्कुलेशन है इसको हम क्या बोलते हैं, डबल सर्कुलेशन बोलते हैं, डबल सर्कुलेशन। ठीक है, डबल सर्कुलेशन की दो स्टेज होती हैं, एक है सिस्टमेटिक सर्कुलेशन और दूसरी है पल्मोनरी सर्कुलेशन। सिस्टमेटिक सर्कुलेशन में क्या होगा, blood systematic circulation blood heart से बॉडी और बॉडी से हार्ट। पल्मोनरी सर्कुलेशन में क्या होगा, Blood हार्ट से लंग्स और लंग्स से हार्ट, ऐसे करके चलेगा। ठीक है, इतना सा सिंपल सा आपको याद रखना है। तो ये वाला जो सर्किट है इसको हम बोलते हैं कौन सा सर्किट, सिस्टमेटिक सर्किट, और ये वाला जो सर्किट है इसको बोलते हैं पल्मोनरी सर्किट। बहुत आसान है।
लास्ट इसका टॉपिक है पेस मेकर। अब आपको पता है हमारा जो हार्ट है लगातार contract and relax, contract and relax करता रहता है। तो कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्स करने के लिए, इसको गति प्रोवाइड कराने के लिए ऐसी क्या चीज़ें, सिग्नल कहाँ से मिल रहे हैं, तो ध्यान रखना इसमें एक चीज़ पाई जाती है साइनो एट्रियल नोड। क्या पाए जाते हैं? Sinoatrial node. यहाँ पे कुछ स्पेशल सिग्नल्स पाई जाती हैं जो इलेक्ट्रिसिटी या इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स जनरेट करती हैं और इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स या इम्पल्स जनरेट करती हैं। इन्हीं इम्पल्स की वजह से हार्ट को सिग्नल मिलता है और उसकी वजह से हमारा हार्ट की जो मसल्स हैं कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करती रहती हैं। तो ये नेचुरल है, हमने ऐसा नहीं कि बैटरी फिट कर रखी है हार्ट के अंदर, वो बैटरी चालू रहती है तब पल्स क्रिएट होती है, नहीं, ये नेचुरल पेस मेकर है हमारा हार्ट, ठीक है। Heart muscles are capable of auto excitation. Auto excitation मतलब अपने आप ऑटोमेटिकली कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करती रहती हैं, हमें कि बाहर से कुछ सिग्नल देने की ज़रूरत नहीं है, बाहर से हमें इलेक्ट्रिसिटी देने की ज़रूरत नहीं है। हमारा जो हार्ट है एक मशीन है और ये मशीन लगातार चलती रहती है, ऑटोमेटिकली कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करती रहती हैं। अब ये जो सिग्नल है जिसको हम इम्पल्स बोल रहे हैं, the impulse for contraction and relaxation of heart is generated by sinoatrial node nerves. तो यहाँ पे जो नर्व पाई जा रही है राइट एट्रियम की तरफ दिख रही है, इसको बोलते हैं साइनो एट्रियल नोड। तो ये जो हार्ट को कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करने की जो कमांड आ रही है, जो सिग्नल आ रहा है, जो इम्पल्स आ रहा है, कहाँ पे जनरेट हो रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जनरेट हो रहा है साइनो एट्रियल नोड, यहीं पर ये इम्पल्स जनरेट होती है हार्ट को कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करने के लिए, और इसी को हम बोलते हैं पेस मेकर। क्या बोलते हैं? पेस मेकर बोला जाता है, ठीक है। तो पेस मेकर क्या है, थोड़ी सी और एडिशनल वो देख लेते हैं जानकारी। यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे इम्पल्स जनरेट हो रही है और ये हार्ट की वेरियस मसल्स को जा रही है, जिसकी वजह से अपना जो हार्ट है लगातार कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करता है, ठीक है। तो इसको मैं पढ़ देता हूँ। The heart has natural pacemaker that regulate the pace और rate of the heart पे। हार्ट, आप देखो हार्ट हमारा लगातार कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, तो इसकी रेट को कंट्रोल करने के लिए, कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स की कंट्रोल रेट को कंट्रोल करने के लिए हमारे पास क्या है, नेचुरल पेस मेकर है। इसमें क्या होता है आपको पता है, ये जो पेस मेकर है कहाँ पर रहता है, ये यहाँ पर पाया जाता है, ये है pacemaker. It sits in the upper portion of right atrium. Right atrium में पेस मेकर पाया जाता है और is the collection of specialised electrical cells known as sinus और साइनो एट्रियल नोड। ये जो साइनो एट्रियल नोड है यही है हमारा क्या, पेस मेकर। और इसमें कुछ स्पेशल सेल्स होती हैं जो क्या, कैसी सेल्स होती हैं, इलेक्ट्रिकल सेल्स होती हैं और जो इम्पल्स जनरेट करती हैं, और जब वो इम्पल्स हमारी हार्ट की मसल्स को मिलता है तो हार्ट की मसल्स कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करती हैं, ठीक है। तो यहाँ से ये जनरेट होगा और इसको हम चेक भी कर सकते हैं, ठीक है। और बस आज हमने देखा ह्यूमन हार्ट के बारे में। आई होप ह्यूमन हार्ट से रिलेटेड सारे पॉइंट मैंने कवर करा दिए हैं, इनको आप कर लो, मोर देन सफिशिएंट है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं आएगा, ठीक है। इसके अलग से मैंने एक डायग्राम बना रखा, उसको मैं आपको ऐप में प्रोवाइड करा दूंगा, Lucky Education ऐप में, और नोट्स में भी वो आपको मिल जाएगा। एक टॉपिक और बचा है, उसके बाद हमारा Circulatory System भी फिनिश हो जाएगा और इस प्रकार हमारे सारे सिस्टम खत्म हो जाएंगे। एक सिस्टम और बचा है अपना, कौन सा सिस्टम बचा है अभी, आ, नर्वस सिस्टम बचा हुआ है उसको भी मैं फिनिश करा दूंगा। तो सून हमारा चैप्टर सेकंड भी क्या हो जाएगा, फिनिश हो जाएगा। ठीक है, आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you so much. Keep learning, keep enjoying and as always God bless you all.